भगवान श्री कृष्ण की जय हो, भगवान श्री हरि विष्णु की जय हो। आइए सुनते हैं श्रावण मास कृष्ण पक्ष में पड़ने वाली कामिका एकादशी व्रत कथा। ओम नमो भगवते वासुदेवाय। यह मंत्र का जाप हर समय करना चाहिए एकादशी व्रत के दिन। आइए सुनते हैं प्रेम पूर्वक कथा को। एक बार की बात है, युधिष्ठिर जी अपने महल में बैठे हुए थे। उसी समय भगवान श्री कृष्ण आते हैं। भगवान श्री कृष्ण के आने का समाचार सुन करके युधिष्ठिर जी उनके स्वागत में खड़े हो जाते हैं। और फिर जब भगवान श्री कृष्ण युधिष्ठिर के महल में आते हैं तो उनका बहुत ही स्वागत करते हैं युधिष्ठिर जी और बार बार नमस्कार करते हैं भगवान श्री कृष्ण को। भगवान श्री कृष्ण भी मंद मंद मुस्काते हैं और अपना स्नेह रखते हैं युधिष्ठिर जी के प्रति। युधिष्ठिर जी भगवान श्री कृष्ण को देख करके उनसे पूछते हैं, हे प्रभु, हे जनार्दन, मैं आपको नमस्कार करता हूँ। हे प्रभु, श्रावण मास के कृष्ण पक्ष में कौन सी एकादशी होती है, उसका वर्णन कीजिए। भगवान श्री कृष्ण कहते हैं, हे राजन सुनो, मैं तुम्हें एक पाप नाशक उपाख्यान सुनाता हूँ जिसे पूर्व काल में ब्रह्मा जी ने नारद जी के पूछने पर कहा था। नारद जी ने प्रश्न किया ब्रह्मा जी से कि हे कमल नयन, हे भगवान, मैं आपसे यह सुनना चाहता हूँ कि श्रावण के कृष्ण पक्ष में जो एकादशी होती है उसका नाम क्या है, उसके कौन से देवता हैं तथा इस एकादशी के व्रत को करने से कौन सा पुण्य प्राप्त होता है। हे प्रभु, यह सब मुझे बतलाएं। नारद जी के आग्रह करने पर ब्रह्मा जी कहते हैं, हे नारद सुनो, मैं तुम्हें संपूर्ण लोकों के हित की इच्छा से तुम्हारे प्रश्न के उत्तर दे रहा हूँ। श्रावण मास में जो कृष्ण पक्ष की एकादशी होती है उसका नाम कामिका है। उसके स्मरण मात्र से वाजपेयी यज्ञ का फल मिलता है। उस दिन श्रीधर, हरि, विष्णु, माधव और मधुसूदन आदि नामों से भगवान का पूजन करना चाहिए। भगवान श्री कृष्ण के पूजन से जो फल मिलता है वह गंगा, काशी, नैमिषारण्य तथा पुष्कर क्षेत्र में भी सुलभ नहीं है।
सिंह राशि के बृहस्पति होने पर तथा व्यतिपात और दंड योग में गोदावरी स्नान से जिस फल की प्राप्ति होती है, वही फल भगवान श्री कृष्ण के पूजन से भी मिलता है। जो समुद्र और वन सहित समूची पृथ्वी का दान करता है तथा जो कामिका एकादशी का व्रत करता है, वे दोनों समान फल के भागी माने गए हैं। जो ब्याही हुई गाय को अन्य अन्य सामग्री सहित दान करता है, उस मनुष्य को जिस फल की प्राप्ति होती है, वही फल कामिका एकादशी के व्रत करने वालों को मिलता है। जो नरश्रेष्ठ श्रावण मास में भगवान श्रीधर का पूजन करता है, उसके द्वारा गंधर्वों और नागों सहित संपूर्ण देवताओं की पूजा की जाती है। अतः पाप भीरु मनुष्यों को यथाशक्ति पूरा प्रयत्न करके कामिका के दिन श्री हरि का पूजन करना चाहिए। जो पाप रूपी पंख से भरे हुए संसार समुद्र में डूब रहे हैं, उनका उद्धार करने के लिए कामिका का व्रत सबसे उत्तम है। अध्यात्म विद्या परायण पुरुषों को जिस फल की प्राप्ति होती है, उससे बहुत अधिक फल कामिका व्रत का सेवन करने वालों को मिलता है। कामिका का व्रत करने वाला मनुष्य रात्रि में जागरण करके न तो कभी भयंकर यमराज का दर्शन करता है और न ही कभी दुर्गति में ही पड़ता है। लाल मणि, मोती, वैदुर्य और मूंगे आदि से पूजित होकर भी भगवान विष्णु वैसे संतुष्ट नहीं होते हैं जैसे तुलसी दल से पूजित होने पर होते हैं। जिसने तुलसी की मंजरी से श्री केशव का पूजन कर लिया, उसके जन्म भर का पाप निश्चय ही नष्ट हो जाता है। जो दर्शन करने पर सारे पाप समुदाय का नाश कर देती हैं। स्पर्श करने की तो बात ही क्या, स्पर्श करने पर शरीर को पवित्र बना देती हैं और प्रणाम करने पर रोगों का निवारण करती हैं। जल से सींचने पर यमराज को भी भय पहुंचाती हैं। आरोपित करने पर भगवान श्री कृष्ण के समीप ले जाती हैं और भगवान के चरणों में चढ़ाने पर मोक्ष रूपी फल प्रदान करती हैं। उस तुलसी देवी को नमस्कार है, उस तुलसी देवी को बारंबार नमस्कार है। जो मनुष्य एकादशी को दिन रात दीप दान करता है, उसके पुण्य की संख्या चित्रगुप्त भी नहीं जानते हैं।
ekadashi के दिन भगवान श्री कृष्ण के सम्मुख जिसका दीपक जलता है उसके पितर स्वर्ग लोक में स्थित होकर अमृत पान से तृप्त होते हैं। घी अथवा तिल के तेल से भगवान के सामने दीपक जलाकर मनुष्य देह त्याग के पश्चात करोड़ों दीपकों से पूजित हो स्वर्ग लोक में जाता है। भगवान श्री कृष्ण कहते हैं, हे युधिष्ठिर, यह तुम्हारे सामने मैंने कामिका एकादशी की महिमा का वर्णन किया है। कामिका सब पातकों को हरने वाली है, अतः मानवों को इसका व्रत अवश्य करना चाहिए। यह स्वर्गलोक तथा महान पुण्य फल प्रदान करने वाली है। जो मनुष्य श्रद्धा के साथ इसका महात्म्य श्रवण करता है वह सब पापों से मुक्त हो श्री विष्णु लोक में चला जाता है। भगवान श्री हरि विष्णु की जय हो। भगवान श्री कृष्ण की जय हो। प्रभु राम की जय हो। आशा करती हूँ कि आप लोगों को यह कथा बहुत ही अच्छी लगी होगी। कृपया वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना, बेल आइकन दबाना न भूलिएगा। आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद।